Hello friends, welcome to my channel. आज हम स्टेप बाय स्टेप kurti की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को मैंने लंबाई में डबल फोल्ड करके रखा है। ये देखिए, ये यहाँ पर डबल फोल्ड है। तो अभी हम इसे फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से इसे उठाते हुए हमें फोल्ड करना है और इस तरह से देखिए, फोल्ड करने से आपका कपड़ा वेस्ट नहीं होगा। तो देखिए, इस तरह से मैंने इसे फोल्ड कर लिया है और ये फोर फोल्ड मैंने 11 इंच का लिया है। तो जितना आपका हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। तो मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus two inch हम मार्जिन लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो इस तरह से हमने इलेवन इंच का फोर फोल्ड ले लिया है। अभी एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे। तो हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया है। ये हमने kurti के लिए कपड़ा निकाल लिया है। अभी इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो ये हमारा kurti के लिए कपड़ा है। ये देखिए, ये हमारा फोर फोल्ड है, ये फोर लेयर्स है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और इसकी लेंथ हमने 44 इंच ली है। आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर है मेरा तेरह इंच, तो तेरह का हमें हाफ लेना है साढ़े छः इंच पर। तो यहाँ पर शोल्डर मैं ले रही हूँ साढ़े छः इंच। तो इस तरह से हमें साढ़े छः इंच पर निशान लगा लेना है। उसके बाद हमें यहीं से नीचे की तरफ आर्मोल ले लेना है। तो जितना हम शोल्डर लेते हैं आर्मोल भी हम उतना ही लेते हैं। तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ साढ़े छः इंच। अभी इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए हमें स्ट्रेट लाइन ड्रा करनी है। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट लेना है। तो जितना आपका चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, प्लस उसमें हाफ इंच लूजिंग ऐड कर लेना है। तो मेरा चेस्ट थर्टी सिक्स इंच है, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus half inch हम लूजिंग ले लेंगे तो नाइन पॉइंट फाइव इंच हम चेस्ट का निशान लगा लेंगे इस तरह से। और ऊपर से अभी हमें शोल्डर से कमर की लेंथ लेनी है। तो यहाँ पर मैं फोर्टीन इंच ले रही हूँ। स्मॉल साइज़ के लिए फोर्टीन इंच लेना है, बड़े साइज़ के लिए आपको फिफ्टीन इंच लेना है। और ऊपर से ही आपको हिप की लेंथ लेनी है, तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर कमर का fourth part plus half inch की लूजिंग लेनी है। तो मेरा कमर है थर्टी इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है seven point five inch plus half inch की लूजिंग लेंगे तो वो आ जाता है एट इंच। तो हम यहाँ पर कमर लेंगे एट इंच पर।
अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है, वहाँ पर हिप का fourth part plus half inch की लूजिंग लेना है। तो मेरा हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है नाइन इंच प्लस हाफ़ इंच की लूजिंग लेंगे तो वो आ जाता है नाइन पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर हम नाइन पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा लेंगे। अभी इन तीनों पॉइंट्स को हमें जोड़ देना है और इस निशान को हम सीधा स्ट्रेट कर देंगे क्योंकि ये हमारी स्ट्रेट कट kurti है। तो ये नीचे तक, बॉटम तक हमारा स्ट्रेट ही रहेगा। तो ये हमारी फिटिंग की लाइन है। अभी हमें मार्जिन लेना है तो यहाँ पर आप डेढ़ से दो इंच मार्जिन ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डेढ़ इंच का मार्जिन ले रही हूँ। पूरा नीचे तक हम डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेंगे। तो ये हो गया हमारा मार्जिन। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है। तो इस लाइन का हाफ आ रहा है सवा तीन इंच पर। अब यहाँ से हम आर्मोल के लिए शेप देंगे इस तरह से, या फिर आप यहाँ पर डेढ़ इंच की गोलाई भी दे सकते हैं। और यहाँ से हम हाफ इंच अंदर की तरफ मार्क कर लेंगे और यहाँ से हम फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं सिंपल राउंड नेक बना रही हूँ, तो इसके लिए मैं यहाँ पर डायरेक्ट नेक kurti पे कटिंग कर रही हूँ। अगर आपको कोई डिज़ाइन का नेक बनाना है तो आपको kurti पे कटिंग नहीं करना है, आपको कैनवास पेपर पे कटिंग करना है। तो यहाँ पर मैं नेक विड्थ ले रही हूँ 2.5 इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फ्रंट के लिए 5 इंच और बैक के लिए मैं ले रही हूँ 4 इंच। यहाँ पर भी हम 2.5 इंच लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे। बॉक्स बनाने से राउंड शेप हमारा परफेक्ट आता है। अभी बैक के लिए भी हम राउंड शेप देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने मार्किंग कर ली है। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे।
तो देखिए हमने कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर जहाँ से हमारी फिटिंग आएगी वहाँ पर हम कट लगा लेंगे तो हमें फिटिंग करने में आसानी रहेगी। और उसके बाद यहाँ से हमारा स्लिट रहेगा तो यहाँ पर हम कट लगा लेंगे। अभी हम इसे ओपन कर लेंगे और इसमें से हम बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट के पार्ट को हम फिर से फोल्ड कर लेंगे। और उसके बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम नेक के लिए स्ट्रिप कट करेंगे। तो इस तरह से हमने फैब्रिक का पीस लिया है, इसे हम फोल्ड करेंगे और फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। तो फैब्रिक के पीस को हम इसके अंदर रखेंगे और नेक पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे और उसके बाद हम नेक के शेप में मार्क कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ से हम डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे और यहाँ पर भी मार्क कर लेंगे राउंड में। और अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने नेक के लिए स्ट्रिप कट कर ली है और सेम इसी तरह से हम बैक के लिए भी नेक की स्ट्रिप कट कर लेंगे। अभी देखिए इसे हमें ओपन कर लेना है और ओपन करके हमें सीधी साइड में इसे रखना है। ये इसकी सीधी साइड है और इसके ऊपर हमें नेक के स्ट्रिप को उल्टा रख देना है और किनारे से सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेना है। इस तरह से हमें फ्रंट और बैक का नेक बना लेना है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो स्लीव्स के लिए भी हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करना है। ये देखिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है और ये फोर फोल्ड हमने नाइन इंच का लिया है। तो जितना आपका आर्मोल है उससे आपको ढाई से तीन इंच ज़्यादा लेना है। तो जैसे कि मैंने आर्मोल साढ़े छः इंच लिया था तो इसके लिए मैंने उसमें ढाई इंच ऐड करके नाइन इंच का फोर फोल्ड कर लिया है। और स्लीव्स की लेंथ मैंने सेवनटीन इंच ली है। आप लेंथ अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच डाउन मार्क करना है और यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। और यहाँ पर हम स्लीव बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव की कटिंग कर ली है। अभी स्लीव के सेंटर पे हम कट लगा लेंगे, जिससे कि स्लीव लगाते टाइम पे हमें आसानी होगी। अभी हम स्लीव को ओपन करेंगे और यहाँ पर हमें फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से हाफ इंच डीप हम फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। तो यहाँ पर देखिए स्लीव की दोनों सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्म होल कट कर लेना है। इससे आपके दोनों साइड के आर्म होल्स आगे पीछे नहीं होंगे, बराबर कट होगा फ्रंट का आर्म होल। ये देखिए ये दोनों साइड के दो स्लीव्स हैं।